कांग्रेस द्वारा बिल्डर्स को फायदा पहुंचाने के लगाए गए आरोपों पर जननायक जनता पार्टी के प्रदेश कार्यालय सचिव रणधीर सिंह ने स्पष्ट कर दिया है कि गुरुग्राम में एम्बियंस कमर्शियल कॉम्प्लेक्स के मामले में भाजपा jjp गठबंधन सरकार ने किसी को कोई फायदा नहीं पहुंचाया है। इसके साथ ही उन्होंने स्पष्ट किया कि अगर सरकार ने किसी भी बिल्डर को फायदा पहुंचाने का काम किया होगा तो CBI क्यों गुरुग्राम के एम्बियंस कमर्शियल कॉम्प्लेक्स के खिलाफ एफआईआर दर्ज करती और क्यों छापे मारती। इस बारे में खास बातचीत के हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने जननायक जनता पार्टी के प्रदेश कार्यालय सचिव रणधीर सिंह से।
गुरुग्राम Ambience Mall को लेकर कांग्रेस ने हरियाणा सरकार पर निशाना साधा है। इसके साथ साथ कांग्रेस ने यह भी आरोप लगाया है कि हरियाणा सरकार बिल्डरों को फायदा पहुंचाने का काम कर रही है। इस समय मेरे साथ हैं जननायक जनता पार्टी प्रदेश कार्यालय के सचिव रणधीर सिंह। इनसे जानते हैं कि ये पूरा मामला क्या है और कांग्रेस किस आधार पर सरकार पर आरोप लगा रही है।
गाबा साहब, ये लाइसेंस जो है अठारह पॉइंट अठानवे एकड़ का चौधरी भजन लाल जब उन्नीस सौ तिरानवे में हरियाणा के मुख्यमंत्री थे उस समय का दिया हुआ है। और हाँ, चाहे मुख्यमंत्री हैं चाहे उप मुख्यमंत्री हैं, इस केस के अंदर जो भी घपले हुए हैं या घोटाले हैं वो कांग्रेस के राज में हुए हैं। दोबारा जब इसको डी लाइसेंस कर दिया गया दो हज़ार तीन में, उसके बाद ये हुड्डा साहब के टाइम में दोबारा फिर इसको लाइसेंस दिया गया, वो भी कांग्रेस के राज में दिया गया। और मुख्यमंत्री हो चाहे उप मुख्यमंत्री हो, कोई भी इस घोटाले को या घपले को बचाने के पक्षधर नहीं है। और क्योंकि अगर ऐसे ऐसी बात होती तो क्यों तो CBI के छापे इसके ऊपर, तो क्यों इन ऑफिशियल पे और इनके ऊपर एफआईआर दर्ज होती। और आ, कल भी काफ़ी जगह CBI के छापे मारे। अगर बचाने होते तो ऐसी कार्रवाई सरकार क्यों करती?
रणधीर सिंह जी, जो अभी आपने बताया कि CBI ने एफआईआर दर्ज कर दी है और छापेमारी भी कर रही है, तो वो सरकारी जो रिकॉर्ड है वो कब का खंगाला गया है?
ये सरकारी रिकॉर्ड जब से उन्नीस सौ तिरानवे से लाइसेंस मिला है और उसके बाद दो हज़ार तीन में डी लाइसेंस हुआ, और फिर दो हज़ार उसके बाद हुड्डा साहब के राज में जो भी उसको एडिशनल लैंड और प्रोवाइड की गई या रेजिडेंशियल एरिया को कॉमर्शियल में तब्दील किया गया, उस टाइम का सारा रिकॉर्ड CBI इनसे ले रही है। और उसके बाद इसकी छानबीन होगी, उसके बाद दूध का दूध और पानी का पानी सब पब्लिक के सामने आ जाएगा।
रणधीर सिंह जी, कांग्रेस ये भी आरोप लगा रही है कि इस सरकार के दौरान घोटाले पर घोटाले हो रहे हैं।
मैं गाबा साहब किसी भी चीज़ पे कोई घोटाला नहीं मानता, चाहे वो शराब का था। शराब जब उसमें बंद हुई लॉकडाउन पीरियड में, उस टाइम जिस आदमी ने शराब उठाई या बेची उनके खिलाफ पुलिस ने कार्रवाई की, कितनी एफआईआर दर्ज हुई, कितनी बोतलें पकड़ी गई। अब वो घोटाला नहीं है, वो जिसने बेची उनके खिलाफ कार्रवाई चल रही है। कुछ लोग जेल में हैं, कुछ जमानत पे हैं।
दूसरा जो रजिस्ट्री वाला था, जो कहते घोटाले हुए, रजिस्ट्री में कोई घोटाला नहीं हुआ। ये तो तहसीलदार का काम सिर्फ रजिस्ट्री करना होता है और वो जहाँ सेवेंटी फाइव ए के अंदर जो प्रोविज़न है उस प्रोविज़न के तहत जहाँ गैर मुमकिन लिखा होता है वो एग्रीकल्चर लैंड नहीं होती, गैर मुमकिन की रजिस्ट्री की जा सकती है, क्योंकि वहाँ पे कॉलोनी जो विकसित होती है वो कॉलोनी कोई एक दिन में विकसित नहीं होती और ये आज से नहीं हो रही, ये तो सदियों से चला आ रहा है। पहले कॉलोनी बन जाती है, उसके बाद सड़कें बनती हैं, सीवरेज डलता है, बिजली की सप्लाई होती है, वाटर सप्लाई होती है, उसके बाद जाके कहीं प्लाट कट के फिर रजिस्ट्री उसकी होती है। रजिस्ट्री तो बहुत बाद में जाती है। और तहसीलदार का काम सिर्फ परचेजर कौन है और सेल करने वाला कौन है, दोनों की शिनाख्त करके और उसकी रजिस्ट्री करता है। अगर घोटाला इसलिए नहीं है एक्साइज के अंदर, इसलिए नहीं कोई एक्साइज के टैक्स की चोरी सरकार के खजाने की नहीं हुई, और रजिस्ट्री में जो रजिस्ट्रिंग की, रजिस्ट्री के, रजिस्ट्रेशन के जो स्टैम्प पेपर हैं उसमें रेवेन्यू को पूरा स्टैम्प पेपर लग गया, तो घोटाला कैसे हुआ?
ये थे मेरे साथ जननायक जनता पार्टी के प्रदेश कार्यालय के सचिव रणधीर सिंह। इन्होंने कहा है कि कांग्रेस Ambience Mall को लेकर जो आरोप लगा रही है वो निराधार है। इसके साथ साथ इन्होंने ये भी स्पष्ट कर दिया, अगर सरकार Ambience Mall को लेकर किसी को बचाने का प्रयास करती तो CBI एफआईआर दर्ज क्यों करती और छापेमारी क्यों करती। Anil Kumar, total news, Chandigarh.